Hello guys, Welcome back to the channel. आज किस वीडियो में हम बात करेंगे कि एफिलेटिर मार्केटिंग काम कैसे करता है क्योंकि कुछ हमारे ऐसे सब्सक्राइबर हैं जिनको ये बात अभी तक समझ में नहीं आई है कि एफिलेटिर मार्केटिंग का कॉंसेट क्या है और किस तरीके से काम करता है तो आज का वीडियो में पर्टिकुलर उनके लिए डिडिकेट कर रहा हूँ और इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि ये किस तरीके से साइकल काम करता है तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो So guys वीडियो शुरू करते हैं और यह जानने की कोशिस करते हैं कि अफ्लेटिट मार्केटिंग का साइकल कैसे और किस तरीके से काम करता है अब मैं आपको समझाने की हिसाब से मैं आपको एक्स्प्लेइन करता हूँ कि यह देखिए यह जो हैं प्रोड़क्ट मैनुफेक्चर है मान लेते हैं समझने की हिसाब से कि यह कोई एक प्रोड़क्ट मैनुफेक्चर है जो कोई भी सौर्टवेर कंपनी बनाती है या कोई भी कैसा भी प्रोड़क्ट बनाती है जो advertise पे पैसा खर्च नहीं करते हैं और वो पैसा बचा कर क्या करते हैं कि वो सीधा affiliated platform पर वो आते हैं और वहाँ पे अपने product को register करते हैं अब affiliated program जो है जैसे कि मान लेजे click bank हो गया jbju हो गया, dg store हो गया और amazon जैसे बड़े platforms हैं इसके जैसे ना जाने हजारों ऐसे platform है जहां पे वो अपने product को list कराते हैं यानि कि register कराते हैं और वो register कराने के लिए क्या करते हैं कि अपने product को sale करवाना चाहते हैं sale करने के लिए वो लोग अपने product को यहाँ पे register करते हैं click bank, jbju, digit store और amazon जैसे flip card जैसे बड़े-बड़े platform पर वहाँ पर हम जैसे जो affiliated marketer होते हैं वो marketer अपने आपको register करते हैं और यह काम के लिए कि हम आपके product को बेचवा देंगे अब इनके product को बेचवाने के लिए affiliated marketer बहुत सारे हमारे पूरे इंडिया में ही नहीं बलकि पूरे world में बहुत सारे इसे बड़े-बड़े affiliated marketer हैं जिनका काम यही है कि वो product जो वहाँ पर list होते हैं वो उस product को यहाँ पर market करना शुरू करते हैं अब वो marketing का जो तरीका है वो चाहे sales generate जैसे चाहे वैसे करें अब यह sales generate करने के लिए जो हमारे affiliated marketer होते हैं हम जैसे जो लोग होते हैं वो सहारा लेते हैं Facebook एड चलाने के लिए Google एड के माधियम से या paid organic paid promotion करें या फिर वो organic तरीके से करें बिना पैसे का करें यह depend करता हैं हमारी उपर हम जैसे जो लोग होते हैं करते हैं कि वही हमको sales generate करने से मतलब हैं चाए हम sales चाए वो प्री में करें या paid promotion करें वो हमारा call होता है अब जिनके पास में पैसे नहीं है जो अभी just start किया है beginner है तो वो एक organic तरीके से वो sales generate करने की कोशिस करेंगे वो free promotion करेंगे free promotions के बहुत सारे Instagram है Facebook है Pinterest है मैं आने वाले सारे वीडियो मैं बारी बारी से में बताने वाला हूँ ये वीडियो मैंने बीच में इसलिए डाल दिया है क्योंकि बहुत सारे affiliated marketer जो नए beginner है जो बहुत confused नहीं इस बात को लेकर कि वो start किसे करें वो कैसे काम करता है उनको ये बात समझ में नहीं आ रही थी इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ बीच में डाल रहा हूँ तो sales generate करने के लिए कुछ लोग Facebook का साहरे लेते हैं और कुछ लोग Google AdWords का साहरे लेते हैं उस पे इनके product को जो manufacturer जो product है उन्होंने जो list करवाई है इस platform पे हमने वहाँ से अपनी accordingly हमने product को pick किया कि भई हमको ये बेचना है हमको बो बेचना है और वो affiliated marketer के तौर पे उन्होंने pick किया pick करने के वाद sales generate करने के लिए उन्होंने ad companion बनाया कुछ manufacturer जो company होती है जो ये अपने sales page पे पे सारी चीज़ी होती है कि उनको कैसे market करना email list कैसे जाएगी ad क्या होगा किस तरीके से काम होगा तो इनका काम है सीधा affiliated marketer का काम है इनके sales page पे sales page पे ले कर आना audience को तो ये जो cycle है ये पूरी तरीके जो cycle है product manufacturer ने अपना platform पे affiliated platform पे उन्होंने product को list किया affiliated marketer ने platform से pick किया और उन्होंने sales generate करने के लिए सहारा लिया Facebook और Google Ad का paid promotion के लिए और organic तरीके से भी अपना जैसे product के review लिख सकता है review लिख के अपना affiliated link को आदे सकता है और कोई भी user उसके link से buy करता है तो sales generate होगी तो ये जो हमारा जो काम होता ये sales generate करने का काम होता और हम चाहे sales जैसे भी लाएं चाहे फ्री में लाएं या चाहे वो paid promotion करके आएं तो ये हमारा call होता है एक affiliated marketer वो decide करता है कि उसके skills कैसी अगर आप beginner है पैसे नहीं है तो जायर से बात है आप organic तरीके से sales करने की कोशिस करोगे अलग-अलग तरीके से करोगे लेकिन एक चीज़ affiliated marketing में एक चीज़ क्या होती है कि आप directly इसके affiliated link को product के affiliated link को आप directly कहीं भी copy paste नहीं कर सकते आपको एक breeze बनाना पड़ेगा आने वाले में वीडियोज में मैं बताऊंगा कि sales front कैसे बनता है और कैसे उसकी lead magnet generate करते है और कैसे हम email के माध्यम से email लेते हैं user का email लेते हैं और कैसे उससे हम अपने form fill up करागे हम email store करेंगे और कैसे हम email marketing करेंगे ये सारी चीज़ें affiliated marketer का काम होता है चाहे वो email के माध्यम से email marketing करें चाहे वो जैसे करें जब आप 6 महिने हो जाता है तो हमारे पास काफी सारी email store होता है जब हम इस तरीके से हम paid promotion करते हैं तो हम जो भी user होते हैं उस user को हम email का एक form fill up करवाते हैं और email हमारे autoresponder जैसे कई सारे email marketing companies हैं हम उनका membership जोइन लेते हैं paid और free कुछ लोग होते हैं और वो autoresponder के माध्यम से sales generate करती हैं तो overall हम उसमें बाद में आएंगे उस topic पे मैं बाद में cover करूँगा लेकिन आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही में cover करना चाहता हूँ कि यह जो manufacturer है इन्होंने list कराया affiliated marketing ने product को pick किया और इसने अपना sales generate करने के लिए इन्होंने facebook, google, free और paid promotion का साहरा लेके हमने sales को generate किया और हमारा sales generate होने के बाद में हमें जो commissions होती है वो हमें मिलती है 50% से लेके 90% तक वो depend करता कि आपका product कैसा है high ticket का product होते है high ticket का मतलब यह होता है कि जिसमें margin बहुत ज़्यादा होती है low ticket का मतलब यह होता है जिसकी cost कम होती है और commission भी कम होती है तो इसको कहते है low ticket तो यह commissions जो मिलता है affiliated marketer को यह सीधा हमारे पास आता है और यह पूरी cycle इस तरीके से काम करती है, प्रोडक्ट मैनुफेक्चर एफलेटेड मार्केटर प्रेटफॉर्म पे गया, वहाँ से एफलेटेड मार्केटर ने पिक किया और वहाँ से सेल जनरेट किया, फेस्बुक, गूगल एड, रिवियू और पिंटरस्ट, सोसल मिडिया का सहरा लेकिया, सेल्स जनरेट हुआ, कमिशन आया, और इस कमिशन को हम अपने बैंक एकॉन में बिड्रो करते हैं, तो ये पूरा का पूरा एक साइकल है, एफलेटेड मार्केटिंग का, I hope आपको ये सारी बाते समझ में आचुकी होगी, अगर फिर भी किसी परकार का कोई कन्फ्यूजन हो, तो कॉमेंट बॉक्स में आप मुझे लिखो, मैं पर्टिक्लर बीडियो बना के आपको डेडिकेट जरूर करूँगा, और मेरे आने वाले बहुत सारी बीडियोज हैं, उसको देखना, और previous में मैं बहुत सारी वीडियोज मैं बनाये हैं, जिसको भी प्लेस्ट में लगी हुई है, उसमें बहुत सारी वीडियोज आप देख सकते हैं, चेकाँ कर सकते हैं, और आने बाले वीडियोज में फंनल्स के बारे बात करूँKimा, sales funnel के बारे बात करूँगा, बहुत सारी जो marketing की जो बारी की हैं, वो सारी details आपको इस platform पे आपको मिलने वाली है, make sure अगर आप पहली बारे चैनल को देख रहे हैं, तो आप इसको subscribe कर लीजिए और साथ पे बेल आइकन बटन जरूर दबाएए, ताकि मेरी हर वीडियो की notification आपको मिलती रहे, क्योंकि आपको यहाँ पे online money making के बहुत सारी ideas आपको यहाँ पे मिलने वाली है, तो चलिए मिलते हम किसी और नए वीडियो में, till then bye bye, take care and have a good day.